हेलो दोस्तों, मैं हेमंत झाड़े आपका स्वागत करता हूं phaipedia ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, यदि आप history की तैयारी करना चाहते हैं, मतलब किसी भी एग्ज़ाम जहां पर history डिटेल से आती है, चाहे वो स्टेट के एग्ज़ाम हो, स्टेट पीएससी के एग्ज़ाम हो, या फिर ssc के कोई भी एग्ज़ाम हो, या रेलवे का कोई भी एग्ज़ाम हो, जहाँ पे history बहुत ज़्यादा बड़ा फैक्टर प्ले करती है, तो दोस्तों हम आपके लिए लेके आए हैं history का कोर्स phaipedia प्लेटफॉर्म पर। तो अभी मोस्ट प्रोबेबली आप मुझे यूट्यूब पे देख रहे होंगे, यहाँ आपको सिलेबस वीडियो और एक डेमो वीडियो मिल जाएगा, लेकिन आप इसकी पूरी कंटिन्यूस सीरीज देखना चाहते हैं तो आप इसे देख सकते हैं phaipedia ऐप पर। तो इसके लिए आपको गूगल प्ले स्टोर पे जाना होगा और वहाँ से डाउनलोड करना होगा phaipedia ऐप को। वहाँ पर आपको डिटेल से रिकॉर्डेड वीडियो या फिर रिकॉर्डेड वीडियो के साथ साथ में आपको मिल जाएंगे टेस्ट सीरीज, शॉर्ट ट्रिक्स और shorr notes pdf के फॉर्म में। चलिए आइए हम लोग डिस्कस करते हैं history के सिलेबस के बारे में, किस टाइप से हम इसे पढ़ने वाले। तो सबसे पहले आता है history, तीन पार्ट में डिवाइडेड है, प्राचीन भारत, एशियन history, मध्यकालीन भारत, मिडाइवल इंडियन और आधुनिक भारत, मॉडर्न इंडिया। ओके, तो तीन पार्ट में डिवाइड है। जैसे प्राचीन भारत में आएगा ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अर्थवेद, है ना, वैदिक सभ्यता, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, ठीक है, महाजनपद एवं उनका उदय, राजवंश, है ना, जैसे कारकोट राजवंश, चोल, चेर, पांडे, ये राजवंश और इन राजवंश के मतलब जब कोई राजवंश था तो उनके प्रमुख कार्य, उनकी प्रमुख उपलब्धियां और उनकी लोकेशन भारत की मैप ये क्या थी, है ना, ये सब आएगी प्राचीन भारत के अंदर, है ना। मध्यकालीन भारत में हम लोग पढ़ेंगे भारत पर प्रथम अरब आक्रमण, यहाँ से शुरू होता है मध्यकालीन भारत, है ना। और सल्तनत काल, सल्तनत सल्तनत काल में मतलब दिल्ली सल्तनत भी बोलते हैं इसे, ठीक है। तो गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोधी, ठीक है, मुगल वंश, ये सब आते हैं मध्यकालीन भारत में। आधुनिक भारत में अंग्रेजों से जो संघर्ष हुआ उसे हम कवर करेंगे आधुनिक भारत में। यहाँ हम लोग डिटेल से history को पढ़ेंगे थ्योरी के फॉर्म में, और यहाँ पर हम लोग फिर उसके बाद यही history को हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं चार्ट फॉर्म में, कॉलम फॉर्म में, ठीक है। तो सबसे पहले आता है महत्वपूर्ण लड़ाइयाँ, एक इंपॉर्टेंट वार हमेशा आती है, तो ये जो टॉपिक देख रहे हैं इनमें से एक ना एक क्वेश्चन हमेशा बनता ही है। तो इंपॉर्टेंट वार, जितनी भी अभी तक history में इंपॉर्टेंट वार हुई है इंडिया से रिलेटेड, जितने भी इंपॉर्टेंट वार, हम सबको उन सब वारों को यहाँ पर डिस्कस करने वाले, जैसे पानीपत वन टू थ्री, ठीक है, चंदेरी, चंदावर, तराइन फर्स्ट, तराइन सेकेंड, हल्दी घाटी, ये सभी लड़ाइयों को, प्लासी हो गई, बक्सर हो गई, सारी लड़ाइयों को हम लोग इस महत्वपूर्ण लड़ाई वाले चैप्टर में पढ़ने वाले। उसके बाद आता है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन और उनसे संबंधित जितनी भी महत्वपूर्ण घटनाएं हुई है ना, जैसे फॉरवर्ड ब्लॉक हो गया, ठीक है, बंगाल विभाजन हो गया, ठीक है, असहयोग आंदोलन हो गया।
नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट हो गया, ये सारे हम लोग आंदोलन, उनकी डेट और उनसे रिलेटेड जितना भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है उसको इस टेबल में पढ़ने वाले हैं। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण घटनाएं, महत्वपूर्ण कांग्रेस अधिवेशन, तो ये कांग्रेस ने आज़ादी में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था, तो इसके अधिवेशन हुआ करते थे हर साल, तो कहाँ कहाँ पे कौन कौन से अधिवेशन हुए और उनकी खासियत क्या थी, तो हम सब इसे कांग्रेस के अधिवेशन में कांग्रेस के अधिवेशन में पढ़ेंगे। जैसे 1885 में कांग्रेस बनी थी तो कांग्रेस का फाउंडेशन बम्बई में हुआ था, उसके बाद ये सब उसी में आ जाएंगे। राष्ट्रीय एवं धार्मिक आंदोलन एवं उनसे महत्वपूर्ण संबंधित, जैसे राष्ट्रीय कोई अगर नेशनल, नेशनल मतलब राष्ट्रीय या फिर धार्मिक या सामाजिक बात कर लो, कोई भी समाज सुधार के लिए संगठन खड़ा होता है ना, तो उसको अपन इसमें डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। कोई आंदोलन था या फिर कोई भी संगठन था उसको अपन इसमें डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद आता है अंग्रेज, अंग्रेजी शासन के विरुद्ध महत्वपूर्ण विद्रोह। तो अंग्रेजों के शासन के विरुद्ध जो भी महत्वपूर्ण विद्रोह, विद्रोह हुए, जैसे अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति, पाइका विद्रोह हो गया है ना, पाइका विद्रोह या फिर नील विद्रोह हो गया, ये सारे विद्रोह जैसे मालाबार का 1921 में हुआ था, बहुत फेमस विद्रोह है, उसको अपन इसमें डिस्कस करने वाले हैं। अंग्रेजी शासन के विरुद्ध महत्वपूर्ण विद्रोह। प्रमुख राजवंश, संस्थापक राजधानी, तो ये जो प्राचीन भारत में जो राजवंश हुए करते थे, उससे लेकर अपने जितने भी मध्यकालीन तक राजवंश है, अपन उसकी एक सभी राजवंश, इंपॉर्टेंट राजवंश की एक लिस्ट बनाएंगे, उनके राजवंश की राजधानी और उनके संस्थापक कौन थे, उसको अपन इसमें डिस्कस कर लेंगे ना। जैसे हर्यक हो गया, शिशुनाग वंश हो गया, चोल, चेर, पांडे, ठीक है, या फिर दिल्ली सल्तनत की बात करें तो गुलाम खिलजी, तुगलक, सैयद लोधी, या फिर विजयनगर साम्राज्य की बात करें संगम, सुलुभ, तुलुभ, अरविडु, तो ये राजवंशों के नाम और उनके फाउंडर और उनकी राजधानी क्या थी वो हम इसमें डिस्कस कर लेंगे। डायरेक्ट एक क्वेश्चन यहाँ से हमेशा बनता ही है ना। फिर उसके बाद कंपनी के अधीन गवर्नर जनरल तथा उनके कार्य, जो आधुनिक भारत का पार्ट है, उसकी हम लोग यहाँ पर टेबल बनाएंगे। जितने भी गवर्नर जनरल्स हुए है ना, वारेन हेस्टिंग हो गया, लॉर्ड डफरिन हो गया, इस टाइप के जितने भी गवर्नर हैं ना, लॉर्ड वेलेजली, तो उनके महत्वपूर्ण कार्य क्या क्या थे, सभी के नाम अपन एक टेबल में डिस्कस करेंगे और उनके इंपॉर्टेंट जो जो काम थे उसको अपन एक लिस्ट के फॉर्म में डिस्कस करेंगे। और इसके बाहर से कोई भी क्वेश्चन कहीं पे नहीं जाना है, है ना, और बहुत सिस्टमेटिक वे में हम पूरी की पूरी history को कवर कर लेंगे। ओके, ठीक है, थैंक यू।